सो हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि ऐसे कौन से ETF हैं जिनमें अभी आपको सिर्फ focus करना चाहिए, क्योंकि दोस्तों मार्केट में लगातार गिरावट देखने को मिल रही है। जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं निफ्टी का चार्ट सामने ओपन है और ये लगभग 16,900 पे ट्रेड करता हुआ दिख रहा है। और बता दें इसका जो सपोर्ट भी अभी के लिए हमारा काम करेगा सपोर्ट वो है 16,800 का। तो जैसा कि अगर हम इसे एक साल के टाइम फ्रेम में देखते हैं तो आप यहाँ देख सकते हैं जो इसका सपोर्ट निकल के आ रहा है, जो कि स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, वो देख सकते हैं 16,800 का है। तो फिलहाल अभी तक तो ये रिस्पेक्ट कर रहा है इस सपोर्ट को, तो उम्मीद कर सकते हैं इसके नीचे नहीं जाना चाहिए मार्केट, क्योंकि ऑलरेडी पिछले एक दो महीने से लगातार गिरावट देखने को मिल रही है। आप यहाँ चेक कर सकते हैं। और बात कर लें पिछले एक महीने में, तो एक महीने में भी लगातार गिरावट देखने को मिल रही है, लगभग ढाई परसेंट की गिरावट, और तीन चार महीने से लगातार गिरावट हमें देखने को मिल ही रही है। आप यहाँ चेक कर सकते हैं, जो कि इसने अपना ऑल टाइम हाई लगाया था तीस नवंबर के आसपास, आप यहाँ चेक कर सकते हैं। तब से लेके मार्केट में लगातार गिरावट देखने को मिल रही है, जैसा कि चेक कर सकते हैं आप। तो फिलहाल हमें ज़्यादा ETF के अभी focus नहीं करना है, हमें कुछ ही ETF में अपने माइंडसेट पे रखना है, दिमाग में रखना है। सिर्फ तीन चार ETF ही ऐसे हैं दोस्तों जो हम आज आपके लिए लेके आए हैं। चार ETFs में ही, इन चार ETF में ही आपको focus करना है अभी के लिए, क्योंकि दोस्तों हमारे पास अनलिमिटेड फंड तो है नहीं दोस्तों, तो हमें किसी भी ऐरे गहरे ETF में, मतलब कि कहने का मतलब है कोई भी ETF ख़राब नहीं होता है, लेकिन उसका प्राइस सही और गलत हो सकता है, क्योंकि अभी हमें कोई भी ऐसे ETF में नहीं फंस जाना है जिसके हम एवरेज करते करते फिर हमारा पैसा और टाइम दोनों ही ख़राब हो। तो दोस्तों चलिए बात कर लेते हैं एक एक कि वो कौन से ETF हैं जिनमें आपको अभी focus करना चाहिए फ़िलहाल। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं एक एक करके वो कौन से ETF हैं जिनमें आपको अभी के लिए फ़िलहाल focus करना चाहिए। तो जैसा कि ये जो सबसे best etf है वो आप अभी फ़िलहाल अपने ध्यान में रख सकते हैं, इस ETF में अपनी पोजीशन रख सकते हैं, और अगर आपका बहुत ही ऊपर बाय कर रखा है तो आप एवरेज भी कर सकते हैं। तो जैसा कि देख सकते हैं ये निफ्टी फिफ्टी का ही ETF है, यानी nifty bees हमारा, जिसमें हम सबसे ज़्यादा ट्रस्ट करते हैं एज आ रिटेल इन्वेस्टर। तो इसका प्राइस आज की डेट में 185 पे चल रहा है। तो दोस्तों ये ETF पिछले एक साल में अगर हम देखें तो इसने लगभग 206 का अपना ऑल टाइम हाई लगाया था। तो 206 से ये ETF गिरते गिरते अब 185 तक आ चुका है। तो दोस्तों ये भी ETF एक ऐसा ETF है जिस पे आप बहुत ज़्यादा ट्रस्ट कर सकते हैं, क्योंकि निफ्टी फिफ्टी का ETF है, तो इसमें आपको कोई भी इशू नहीं होगा। आप आराम से इसमें अगर आपने ऊपर बाय कर रखा है तो आप एवरेज कर सकते हैं डिफरेंट अकाउंट में, या फिर nifty bees के बहुत से आपको ETF मिल जाएंगे। निफ्टी फिफ्टी को जो कवर करते हैं आप अलग अलग ETF में निफ्टी फिफ्टी को जो कवर करते हैं उनमें बाइंग कर सकते हैं। तो इससे आपका एवरेजिंग भी नहीं होगा, आप जब चाहें सेपरेटली इन्हें बेच पाएंगे। तो ये ETF फ़िलहाल अभी एक अच्छी खासी गिरावट देखने को मिल रही है और ये सबसे ट्रस्टेबल है, जैसा कि आपको पता ही होगा। तो ये ETF आप कंसिडर कर सकते हैं और इस पर आप अभी फ़िलहाल के लिए focus करें तो ज़्यादा बेटर होगा। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं दूसरा ETF कौन सा है जिस पे आप अभी फ़िलहाल अपना focus कर सकते हैं। तो वो निकल के आ रहा है itbees।
ये आईटी सेक्टर का ईटीएफ है, जैसा कि आपको पता ही होगा। तो ये itbees अभी तीस रुपये के नीचे ट्रेड करता हुआ दिख रहा है। और बता दें ये twenty nine point two two rupees के प्राइस पे चल रहा है और इसका जो फिफ्टी टू वीक लो है वो निकल के आता है सत्ताईस पॉइंट वन रुपीज़, यानी सत्ताईस रुपये दस पैसे के आसपास निकल के आता है, जो इसका फिफ्टी टू वीक लो है। तो इस ईटीएफ को भी आप अपने ध्यान में रख सकते हैं। ये भी एक अच्छी खासी गिरावट पे मिल रहा है आपको दोस्तों। अगर इसके ऑल टाइम हाई से कंपेयर करेंगे तो लगभग इसमें अट्ठाईस परसेंट की गिरावट हो चुकी है अगर अपने ऑल टाइम हाई से कंपेयर करेंगे तो। तो ये भी ईटीएफ आपने ध्यान में रख सकते हैं। और चलिए दोस्तों देख लेते हैं अगला ईटीएफ कौन सा है, वो तीसरा ईटीएफ कौन सा है जिसमें आप अभी अपना पोजीशन के बारे में सोच सकते हैं। तो दोस्तों जो अगला ईटीएफ निकल के आ रहा है हमारे लिस्ट में, वो निकल के आ रहा है निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी यानी जूनियर बीस हमारा। तो दोस्तों ये जूनियर बीस ईटीएफ है जो कि निफ्टी के नेक्स्ट फिफ्टी स्टॉक को कवर करता है, जिसका कि प्राइस आज की डेट में चल रहा है चार सौ रुपये के आसपास, आप यहाँ चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों ये भी एक ऐसा ईटीएफ है जिस पे आप आसानी से ट्रस्ट कर सकते हैं और ये इसमें भी पचास स्टॉक हैं, एक दो स्टॉक बिल्कुल भी नहीं है, ना कि आठ दस स्टॉक हैं, इसमें पूरे पचास स्टॉक हैं। तो देख सकते हैं इसमें भी एक साल के अगर चार्ट में देखेंगे तो इसमें भी लगभग पंद्रह परसेंट के ऊपर की ही गिरावट देखने को मिल रही है। आप यहाँ चेक कर सकते हैं लगभग सोलह परसेंट की गिरावट देखने को हमें मिल रही है। तो ये भी एक बहुत ही अच्छा ईटीएफ है दोस्तों और अच्छी खासी गिरावट पे मिल रहा है, तो आप इन्हें भी बाय करने का सोच सकते हैं। और चलिए अब देख लेते हैं हमारा आखिरी ईटीएफ कौन सा निकल के आता है जिसमें आप अभी अपना प्लान कर सकते हैं इन्वेस्टमेंट का या swing trading, जो भी आप इसमें करना पसंद करते हैं। तो अगला ईटीएफ जो निकल के आ रहा है दोस्तों वो निकल के आ रहा है bank bees, बैंकिंग सेक्टर का ईटीएफ दोस्तों। तो ये ईटीएफ अभी के डेट में देखें तो लगभग चार सौ रुपये यानी तीन सौ सत्तानवे रुपये पे ट्रेड करता हुआ दिख रहा है। तो ये इसमें भी एक ठीक ठाक गिरावट आई है, लेकिन उतनी ज़्यादा गिरावट नहीं आई है जितनी कि बाकी ईटीएफ जो भी हमने आपको दिखाया है उनमें जितनी गिरावट थी उतनी इसमें गिरावट नहीं है, पर इसमें भी ठीक ठाक गिरावट है, लगभग दस परसेंट के आसपास की गिरावट कही जा सकती है अपने फिफ्टी टू वीक हाई से। तो देख लीजिए दोस्तों लगभग दस परसेंट की गिरावट है इसमें, आप यहाँ चेक कर सकते हैं अपने फिफ्टी टू वीक हाई से। तो ये ऐसा ईटीएफ है दोस्तों कि आप इसमें अभी फ्रेश एंट्री ले सकते हैं, पर अगर आप, अभी आप इसमें एवरेजिंग करने की सोच रहे हैं तो दोस्तों अभी इसमें इतनी गिरावट नहीं आई है, तो हो सकता है आने वाली डेट में अभी और भी गिरावट आ सकती है, क्योंकि दोस्तों फिर अभी देखा जाए तो ये ईटीएफ में ज़्यादा बड़ी गिरावट नहीं आई है, सिर्फ आठ दस परसेंट की ही गिरावट देखने को मिल रही है, दस परसेंट की गिरावट देखने को मिल रही है, तो अभी उतनी बड़ी गिरावट नहीं हुई है। तो अगर फ्रेश एंट्री लेना चाहते हैं तो ले लीजिए चार सौ के आसपास। बाकी अभी दो जिसका ऊपर कई बाइंग हो चुकी है तो थोड़ा और गिरावट का भी वेट कर सकता है कि अभी उसमें और गिरावट देखने को मिल सकती है। तो दोस्तों ये वो चार ईटीएफ थे जो हम आज आपके लिए लाए थे। तो दोस्तों ये वो चार ऐसे ईटीएफ थे जिसमें आप इजीली ट्रस्ट कर सकते हैं और ये बहुत ही अच्छे ईटीएफ हैं और क्वालिटी ईटीएफ है, मार्केट में सबसे लीडर ईटीएफ कह सकते हैं। तो इनमें आप आराम से बिना किसी हिचकिचाहट के आप इसमें बाइंग कर सकते हैं, पर हाँ आप अपने रिस्क को ध्यान में रख के इसमें इन्वेस्टमेंट करिएगा। देखिए दोस्तों, मार्केट में बहुत सारे ETF हैं, अगर गिनने जाएंगे तो 20-25 ETF हैं। तो दोस्तों हमें किसी भी ETF में अपनी पोजीशन नहीं फंसा देनी है। मतलब कि दोस्तों कि आज की डेट में अगर हम किसी भी एक ETF में किसी भी एक ETF में अगर हम बाइंग कर लेते हैं, मान लेते हैं अगर उसमें हम दस हज़ार रुपये लगा देते हैं उस डेट में, तो दोस्तों दस हज़ार लगाना आसान होता है, पर ये दस हज़ार लगा के हम एक तरह से उसमें हम फिर एक लाइबिलिटी ले लेते हैं कि मान लेते हैं अगर वो इस ETF में गिरावट आनी शुरू होती है तो हमें सिर्फ दस हज़ार से ही नहीं काम चलेगा, फिर उसे हमें एवरेज भी करना होता है अलग अलग अकाउंट में। तो दोस्तों दस हज़ार की बात नहीं है, बात है यहाँ पे लगभग चालीस पचास हज़ार की। तो ये आपको समझना पड़ेगा दोस्तों। पहली पोजीशन बनाना हमेशा आसान होता है, पर उसे फिर कवर करना बहुत ही मुश्किल होता है। तो कहने का मतलब है कि किसी भी ETF में आप बाइंग तो कर लेते हैं, पर फिर आप ये नहीं सोचते हैं कि कल को उसमें गिरावट आना शुरू होती है तो उसके एवरेज भी करना होता है। और उस एवरेज को करने के लिए आप जिस भी प्राइस से उसमें बाइंग किए हैं उसका लगभग फोर एक्स या फाइव एक्स यानी चार से पाँच गुना पैसा आपके पास होना चाहिए उसको एवरेज करने के लिए। तो इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखा करिए किसी भी ETF में फ्रेश बाइंग जब भी करते हैं। दोस्तों बाइंग करना आसान होता है, पर उसे कवर करना उस बड़ी गिरावट में और सारा रिस्क ध्यान में रखना ये बहुत ही बड़ी बात होती है। तो किसी भी ETF में बाइंग करने से पहले ये चीज़ ज़रूर सोचा करिए दोस्तों कि अगर उसमें एक बड़ी गिरावट आती है तो क्या मैं उसे लंबे समय तक एवरेज कर पाऊँगा, क्या मुझे आप जो मेरे पास जो फंड है वो उस, उसे अलाउ करता है चार से पाँच बार बाय करने का। तो दोस्तों फिलहाल ये जो चार ETF जो हम लाए थे तो इसमें आप आसानी से ट्रस्ट कर सकते हैं। इसमें अगर गिरावट भी आई तो आप इसमें एवरेज कर सकते हैं कोई। तो दोस्तों ये था इस वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए keep learning and be discipline.